मेंटेनेंस की बात करता हूँ, यानी कि आपको Application बनवाने के बाद, आप सभी को पता है कि Application बनवाने के बाद का जो प्रोसेस रहता है, या फिर ये कह लीजिए कि Application बनने के बाद का जो खर्चा रहता है, ये सोच के कभी भी आप मतलब थोड़ा सा टेंशन में रहते होंगे, थोड़ा टेंशन में कि पता नहीं कितना खर्चा लगेगा, क्योंकि Application बनवा लेना ये 40 टू 50% आपका काम कंप्लीट हुआ। उसके बाद यूज़र्स जो आपके रहेंगे उनको मेंटेन करना, अपनी टीम को मेंटेन करना, अपने स्टाफ को मेंटेन करना और बाकी के जो एप्लीकेशंस में आपके खर्चे लग रहे हैं अलग से उन सबको मेंटेन करना, ये सब कुछ बाकी का पार्ट रहता है, After Development प्रोसेस रहता है ये, ठीक है। आज इस वीडियो में आ, मैं ऐसे पाँच स्ट्रॉन्ग मतलब वो बताने वाला हूँ जो Application बनवाने के बाद आपका खर्चा लगता ही लगता है, जिसमें से कुछ एक दो ऐसे हैं जो छोटे Application है उसमें भी लगेगा आपका खर्चा। आ, लेकिन दोस्तों जब भी मैं आ, ये बात करता हूँ ना, लाइक After Development प्रोसेस की जब app बनवाने के बाद maintenance cost क्या आएगा, तो इसमें आपको ऐसा टेंशन वाली बात नहीं है और दूसरा आपको डरना नहीं है, ठीक है, क्योंकि Application maintenance cost तब आता है जब आपका Application अच्छे लेवल पे रन कर रहा है, आप पैसा कमा रहे हो। चलिए एक छोटा सा एग्जांपल देके बता देता हूँ, मतलब ज़्यादा कुछ टेंस लेना नहीं है, बस इतना मान लो मन में कि जितना आप कमा रहे हो इस टाइम, जितना भी कमा रहे हो उसका 30%, 40% या 50% तक आपका Application मेंटेनेंस में जाने वाला है। उसमें ये पांच चीज़ें आती हैं जो मैं बताने जा रहा हूँ, ठीक है। अ, किसी का 30% जाता है, किसी का 40, किसी का 50, किसी का 70% तक भी जाता है, ठीक है। बस डिपेंड ये करता है कि आपका Application कौन सी कैटेगरी का है, ठीक है। तो अब मैं आपको इसमें बताता हूँ कौन-कौन से वो पांच मेन हैं। सबसे पहला आता है मेंटेन योर स्टाफ। अच्छा, आप, आपको ऐसा लगा होगा कि मैं होस्टिंग वगैरह उन सब की बात करूंगा, तो ऐसा नहीं है, मैं बड़े एप्लीकेशंस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। फिलहाल अभी वो सारी चीज़ों में भी खर्चा लगता है, लेकिन समझ के चलिए आपने एक ड्रीम इलेवन जैसा या फिर एक टूर्नामेंट Application बनवाया है। देखो दोस्तों, आप सभी को मैंने मेरे वीडियोस में ये भी बताया है कि रियल कैश Application में ज़्यादा कमाई है, रियल रियल कैश Application ज़्यादा लोग बनवाते हैं, या फिर आपने कोई प्रीमियम app भी डाल के रखा। देखो दोस्तों ना, ऐड से पैसा कमाने वाली चीज़ें दिमाग से हटा दो, सिर्फ ऐड से पैसा नहीं कमाया जाता, बहुत सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता रखा है, ठीक है। तो जब आप रियल कैश अर्न करते हो तो उस टाइम आपको स्टाफ की जरूरत पड़ती है, ठीक है। मतलब एक टूर्नामेंट Application आपने बनवा लिया और आपके पास 1000 यूजर है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि टूर्नामेंट Application में मैनुअली पेमेंट करना पड़ता है, ठीक है। सिर्फ मैनुअली पेमेंट ही नहीं करना पड़ता, वहाँ पे मैच क्रिएट करना है, उसके बाद में आ, कौन कैसा खेल रहा है, कोई आ, मतलब वहाँ पे चीटिंग तो नहीं कर रहा है, ये भी आपको देखना है। वहाँ पे किसने कितनों को किल किया, क्योंकि पर किल पे वहाँ पे पैसा रहता है, ये भी देखना है। ये सारी चीज़ें आप अकेले नहीं कर पाओगे और यही चीज़ें करोगे तो ज़्यादा अर्न नहीं कर पाओगे अकेले करोगे तो। इसके लिए स्टाफ रखो 2 3 4 जो भी रख रहे हो आप। आपका Application अगर 1000 एक्टिव यूजर है तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से आप मंथली आराम से 60 से 70 हज़ार रुपये कमाओगे। दो स्टाफ रखते हो, आठ आठ हज़ार भी सैलरी रखते हो तो सोलह हज़ार रुपये उनका सैलरी हो गया, ठीक है। तो उनकी सैलरी में आपका समझ के चलिए फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट उनकी सैलरी में चला जाता है, ठीक है। सिर्फ रियल कैश ही नहीं बोल रहा हूँ मैं, अगर आपका, अ, समझ के चलिए कि प्रीमियम टाइप का Application है जिसमें आप कुछ फीचर्स को पेड रखे हैं, ठीक है, उस फीचर को मेंटेन करने के लिए भी आपको डेवलप रखना पड़ेगा, तो वो भी आपके स्टाफ टीम मेंबर हो गए, तो वहाँ पे भी आपका खर्चा जा रहा है, ठीक है। अब आपने प्रीमियम रखा है तो आपके एक लाख यूज़र हैं तो आप अच्छा खासा अर्न कर रहे हो वहाँ पे, यानी कि आप लगभग अराउंड फाइव लाख सिक्स लाख तक अर्न कर रहे हो। तो दो डेवलपर रखोगे तीस तीस हज़ार के भी तो साठ हज़ार तो उनकी सैलरी हो गई। तो ये होता है After Development का खर्चा, मेंटेन योर स्टाफ। लेकिन अर्निंग हो रही है, ऐसी बात नहीं कि अर्निंग नहीं हो रही, अर्निंग नहीं हो रही है तो स्टाफ वाला खर्चा मत उठाओ, ठीक है। अब आते हैं दूसरा होस्टिंग। होस्टिंग का जो खर्चा रहता है, दूसरा ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, ये उनके लिए भी है जिनका मतलब, हम्म, थोड़ा आपको अच्छे से दिखना चाहिए। दूसरा पॉइंट ये है होस्टिंग एक्सपेंसेस। होस्टिंग एक्सपेंसेस दोस्तों क्या होता है, होस्टिंग सबको लगती है, आपको भी पता है, एक छोटा Application हो या बहुत बड़ा Application हो, होस्टिंग का पैसा भले वो दो सौ रुपये हो या दो लाख रुपये हो, देना तो पड़ता है, ठीक है। अब होस्टिंग का जब मैंने पॉइंट लिया, थोड़ा अच्छे से मैं समझाना चाहता हूँ आपको कि होस्टिंग में क्या होता है। जब भी आपको मैं होस्टिंग के लिए बोलता हूँ कि आपका होस्टिंग का खर्चा लगेगा सर इतना, तो आप बहुत बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो कि पता नहीं कितना खर्चा लगेगा और, अ, होस्टिंग क्या होता है, क्या होस्टिंग, पहले आपको ये थोड़ा समझा देता हूँ दोस्तों। होस्टिंग जब हम आपको Application बनवा के देते हैं, अ, या जब हम खुद Application बनवाते हैं, आप Application बनवाते हो, जो भी Application आप बनवा रहे हो, Application का जो डाटा होता है वो बैकएंड में रखा जाता है, ठीक है, एडमिन पैनल पे। तो वो एडमिन पैनल या उस डाटा को स्टोर करने के लिए हमें एक होस्टिंग खरीदना पड़ता है, होस्टिंग या आप, अ, सर्वर खरीद लीजिए, ठीक है, सर्वर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो वो उसके लिए हमें अमाउंट पे करना पड़ता है। फिर आप गूगल से लीजिए क्लाउड स्टोरेज या फिर कहीं से भी आप जो भी होस्टिंग, किसी भी थर्ड पार्टी का होस्टिंग बाय कीजिए, ठीक है, वहाँ पे आपको कुछ अमाउंट पे करना पड़ता है। अब अगर आपके Application पे 1000 एक्टिव यूज़र हैं, ठीक है, तो 1000 एक्टिव यूज़र का आपका होस्टिंग का खर्चा, देखो मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि कभी भी होस्टिंग का खर्चा ये कोई फिक्स नहीं होता है, ठीक है। हर टाइम ये आपको मतलब अलग तरीके से कोई भी डेवलपर बताएगा, लेकिन होस्टिंग का अमाउंट फिक्स नहीं होता। वो इसलिए होस्टिंग का अमाउंट डिपेंड करता है कि आपका Application कैसा है, आप वहाँ क्या डाटा स्टोर कर रहे हो। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप होस्टिंग में, अ, सिर्फ उनके नेम या फिर यूज़र का सिर्फ डाटा स्टोर कर रहे हो तो आपका ज़्यादा होस्टिंग का एक्सपेंस नहीं आएगा, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ रुपये तक आएगा अगर हज़ार यूज़र हैं। एक लाख यूज़र हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये आपका मंथली आएगा, ठीक है। अगर आप अपने होस्टिंग में वीडियोस या फिर हाई, अ, एमबी वाले डाटा स्टोर कर रहे हो, वहाँ आपका छोटे Application में भी हज़ार दो हज़ार रुपये खर्चा आ सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है आपके यूज़र कितने हैं, जितना ज़्यादा यूज़र उतना ज़्यादा वहाँ पे खर्चा बढ़ता है। अब रियल कैश की बात की जाए तो रियल कैश में लाइव लोग खेलते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे थोड़ा होस्टिंग का खर्चा ज़्यादा आता है क्योंकि आप वहाँ पे कमा भी ज़्यादा रहे हो। ऑब्वियसली आप वहाँ पे अगर वन थाउजेंड एक्टिव यूज़र में सिक्सटी थाउजेंड कमा रहे हो तो अराउंड आपका टेन थाउजेंड मंथली ईजिली आ जाएगा होस्टिंग का खर्चा, ठीक है। और अब मैं ये जो होस्टिंग एक्सपेंस है इसको एक मतलब एक आप नॉर्मल ऐसा मान के चलिए कि आप जितना अर्न कर रहे हो उसका ten to twenty percent hosting का खर्चा आ जाता है, ठीक है। अगर आपका Application में डाटा कम स्टोर हो रहा है तो, अगर आपके Application में डाटा ज़्यादा स्टोर हो रहा है, ज़्यादा एमबी वाले डाटा, तब आपका थर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड भी आ सकता है। अब एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि होस्टिंग ले कौन सा, जब भी आप डेवलपर पास जाते हो तो बताते हैं ये ले लो वो ले लो, पर मैं पर्सनली सजेस्ट करता हूँ दोस्तों, कभी भी किसी डेवलपर से भी आप बोलो अमेजॉन का सर्वर डाल के दे, ए डब्ल्यू एस सर्वर, उसमें दो सौ आए या पाँच सौ या हज़ार, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पोस्ट पेड रहेगा, बेस्ट रहेगा, कभी भी यूजर बढ़ गए तो आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी। ए डब्ल्यू एस कभी भी बेस्ट रहता है, ठीक है। तो होस्टिंग एक्सपेंस इस तरीके से डिसाइड होता है, कभी भी होस्टिंग एक्सपेंस जो रहता है वो फिक्स नहीं होता है, तो इस चीज़ को लेकर कभी कंफ्यूज मत रहिए। ओके, अब हम बात करेंगे तीसरे पॉइंट पे। तीसरा पॉइंट जैसे आप स्क्रीन पे सब देख पा रहे हैं, मेंटेनेंस। मेंटेनेंस यानी कि समझ के चलिए कि आपका Application अच्छा चल रहा है, आपके पास स्टाफ अच्छे हैं, टीम अच्छी है, आप होस्टिंग का अमाउंट अच्छा पे कर रहे हो, ठीक है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, आपकी अर्निंग भी अच्छी चल रही है। बीच में गूगल ने कुछ नए अपडेट्स लाए एंड्रॉयड में, जिसकी वजह से आपके Application में बग्स आ गए। उस टाइम आप क्या करोगे, ठीक है, वो भी छोड़ो, समझ के चलो कि आपके कंपटीटर ने आपके जैसे Application बना के और आपसे एडवांस फीचर्स डाल दिए उसने अपने Application में, यानी कि यूज़र को माइग्रेट होने का उसने चांस दिया ताकि वो आपके Application से माइग्रेट होकर उसके Application पे जाए। उस समय आप क्या करोगे? तो यही होता है मेंटेनेंस। आपके Application की सिक्योरिटी मेंटेन करना, आपके Application के सभी फीचर्स कैसे चल रहे हैं उनको सब टेस्ट वगैरह करना, इन सब चीज़ों में भी खर्चा लगता है। क्योंकि अगर आपने स्टाफ नहीं रखे हैं डेवलपर्स वगैरह, तो आप जिससे आपने बनवाया है उसको इन सब फीचर्स के लिए आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेंटेनेंस खर्चा भी लगता है। अब मेंटेनेंस के लिए क्या होता है कि कुछ लोग डेवलपर से AMC करवा लेते हैं, ठीक है, और कुछ लोग क्या करते हैं कि मतलब जो जिस डेवलपर से उन्होंने बनवाया है अगर वो ज़्यादा अमाउंट बता रहा है तो वो किसी अदर डेवलपर पास जाके बनवा लेते हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ पे एक गड़बड़ हो जाती है कि भाई जिस आप जिस जिस बंदे ने Application बनाया वो अच्छे से आपको करके देगा, वो अच्छे से जानता है कि कौन सी कोडिंग उसने कहाँ किया, कौन सी फंक्शनैलिटी कोडिंग उसने किस जगह पे रखी है, ठीक है। तो ये दूसरा डेवलपर को टाइम लगेगा। तो मेंटेनेंस में अगर आपको खर्चा बचाना है तो जिस डेवलपर से आपने Application बनवाया है उसी डेवलपर के पास आप जाके अगर मेंटेनेंस वगैरह का खर्चा जो भी रहता है Application में सिक्योरिटी अपडेट कराना, उसमें बग्स को अपडेट कराना, बग फिक्स करना, या फिर उसमें कुछ नए फीचर्स डलवाना, तो जिस डेवलपर से आपने बनवाया है उस डेवलपर के पास अगर आप जाते हो, उससे करते हो, तो आपको ज़्यादा फायदा रहेगा, मतलब maintenance cost कम आएगा, ठीक है। चौथा पॉइंट दोस्तों लेते हैं <clears throat> training. Yes दोस्तों, ट्रेनिंग का खर्चा भी आता है। अब ट्रेनिंग क्या है ये मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। होता क्या है दोस्तों, ये जो अमाउंट रहता है ना, ये मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अपने स्टाफ को पे करना पड़ता है। आपने Application बनवा लिया, आपके आइडिया को बाखूबी आप समझते हो, लेकिन आपके टीम मेंबर नहीं, ठीक है। आपने अपनी टीम हायर की है, उनको जो ट्रेनिंग देने में आपका खर्चा जाता है ना, समझ लीजिए कि आपने पाँच स्टाफ रखे हैं लेकिन उसमें से सिर्फ दो ही आपके मतलब सक्सेसफुल हो, हो पाते हैं। मतलब मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप पाँच से दस स्टाफ हायर कर रहे हो, उसमें से अगले महीने तक पाँच दस स्टाफ हायर किए तो उस, उसमें से अगले महीने तक पाँच कम हो जाते हैं। उनको समझ में नहीं आता आपके Application में क्या है, कैसे करना है, या वो इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं। तो जब आप ट्रेनिंग दे रहे होते हो उस समय उस समय वो सीख रहे होते हैं, ठीक है, तो सीखने का भी आपको अमाउंट पे करना पड़ता है। इवन मैंने भी पे किया है, ठीक है। तो ये जो अमाउंट रहता है ये तब देखो दोस्तों, ये जो मैंने पॉइंट बताया ना, कुछ कुछ इसमें जो पॉइंट है, जैसे फर्स्ट वाला, ये फोर्थ वाला, ये जो अमाउंट है, ये अमाउंट आपको तब देना है जब आपका Application अच्छे लेवल पे है और अच्छा ग्रोथ कर रहा है। अगर तो आपका Application ग्रोथ पे नहीं है तो फर्स्ट वाले पॉइंट और फोर्थ वाले पॉइंट को आप लोग मिस स्किप कर सकते हो, ठीक है। बाकी दूसरा तीसरा पॉइंट जो था वो इंपॉर्टेंट था, यस, वो आपके लिए छोटा Application हो या बड़ा Application हो, इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि एग्जैक्टली कहाँ आपका पैसा लगता है। और अगर भी फिर भी अभी तक नहीं समझ में आया तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, या फिर आपको कुछ समझना है या फिर कोई Application बनवाना है, किसी किसी भी चीज़ से रिलेटेड Application फील्ड में कोई भी चीज़ आपको पूछना हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, कुछ नया नॉलेज लगा हो, तो इस वीडियो को Like👍 ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।